Hey everyone, welcome back to Kavish Academy. Here I will discuss BHU entrance exam MSc Zoology 2019 paper solution. Okay, तो ये Part-8 video है। पार्ट बाकी की जो पार्ट है मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है। ओके, तो अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ मेरे चैनल पे विजिट करके उन सारे पार्ट्स को एक बार देख लेना। नाउ तो स्टार्ट करते हैं। So before we starting this video please subscribe my channel. Question number first, cell are able sorry cell are able to specifically synthesize the L isomer of amino acid because. तो जो सेल होती है वो आपको पता है कि हमारी बॉडी के अंदर जितनी भी अमीनो एसिड है that is the L amino acid. Okay, और जितनी भी शुगर है that is the D sugar. Now जो बात आती है कि जो एल अमीनो एसिड है डी अमीनो एसिड क्यों नहीं है, क्योंकि जो एल अमीनो एसिड है वो ट्रांसलेशन प्रोसेस के टाइम बनता है। मीन्स आरएनए से जब प्रोटीन बनता है उस टाइम आपका एल अमीनो एसिड का फॉर्मेशन होता है। बट जब पोस्ट पोस्ट ट्रांसलेशन प्रोसेस आती है उस टाइम क्या होता है, डी अमीनो एसिड का फॉर्मेशन हो जाता है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि cells are able to specifically synthesize L isomer of amino acid because the active site of enzyme concerned are asymmetrical, okay, and causing the reaction they catalyze to the stereospecific. So यहाँ पे आपका जो आंसर होगा that is the option number first. Okay, now in titration experiment PK1, P, PI and PK2 of glycine was found to be equal to 2 point, uh, लिख लेते एक बार है ना, PK1, PI and PK2. Okay, glycine was found to equal to 2.34, okay, 5.97, okay, and 9.60. Okay, now the P1 refer to titrate of, तो P1 पूछा गया है, है ना। तो यहाँ पे ऑप्शंस देखो कि कौन सा ग्रुप होगा। तो जब भी आपको पता है कि जो अमीनो एसिड है एक साइड उसके एन एच थ्री बाउंड होता है और एक साइड सी ओ एच बाउंड होता है, है ना। तो यहाँ और पी आई की वैल्यू किसकी क्या होगी, तो यहाँ पे पी के वन है, ये जो 2.34 है वो वैल्यू किसकी है, सी ओ एच की है या फिर एन एच टू टर्मिनल की है। तो इसको आइडेंटिफाई करने के लिए हमें क्या करना होगा कि सी ओ एच क्या एसिटिक एसिड है, एसिड है मीन्स उसकी जो पी एच होता है वो श्योर सी बात है लेस देन सेवन होगा, लेस देन सेवन होगा। अगर ये बेस है, एन एच थ्री क्या है, अमोनिया बेस है, तो उसकी जो पीएच होगी वो मोर देन सेवन होगी। एक तो ये कंसेप्ट हुआ। बट जो पी के वन, जो पी के वैल्यू होती है, ध्यान से सुनना, जो पी की वैल्यू होती है सी ओ ओ माइनस की जो वैल्यू होती है वो वेरी करती है वन पॉइंट एट से लेके वन पॉइंट फोर। ओके, जो पीके की वैल्यू होती है, अ, एसिटिक एसिड की, उसकी वन पॉइंट एट से टू पॉइंट फोर तक बीच में होती है। एंड पीके वैल्यू एनएससी उसकी कितनी होगी? उसकी होगी एट पॉइंट सेवन से लेके नाइन पॉइंट एट तक। ओके, तो यहाँ पे देखो इस क्वेश्चन के अंदर देखो आप पीके वैल्यू किसकी पूछी गई है, टू पॉइंट थ्री फोर की पूछी गई है। वो किसकी होगी, टू पॉइंट थ्री फोर किसके बीच में आता है, वन पॉइंट एट और टू पॉइंट फोर के बिटवीन आता है। तो यहाँ पे किसकी वैल्यू है, ये किसकी पीके है, ये है आपकी सी ओ ओ माइनस की ग्रुप की है, है ना, मीन्स आपका एसिडिक ग्रुप है उसकी है। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा that is the option number third. बहुत ईजी सा क्वेश्चन है। Now which of the following so much broader range of allow conformation as per Ramachandran plot. तो यहाँ पे जो रामचंद्र प्लॉट है, जो प्रोटीन की स्ट्रक्चर की बेसिस पे यहाँ पे इस टाइप का रामचंद्र प्लॉट होता है। ओके, तो उसके बारे में अगर आपको पता होगा तो जो प्रोलिन होता है वो लीस्ट परमिटेड होता है और जो ग्लाइसिन होता है वो सबसे ज़्यादा अबंडेंट परमिटेड होता है। तो यहाँ पे ब्रॉडर रेंज पूछा गया है, तो यहाँ पे आपका आंसर आएगा that is the option number third. Okay, glycine, glycine ज़्यादा परमिटेड होता है, हाईली परमिटेड होता है। क्यों होता है? क्योंकि, अ, जो ग्लाइसिन होता है वो हाईली फ्लेक्सिबल होता है, इस रीज़न की वजह से। Now which of the following is the example of high energy phosphate compound form in glycolysis? High energy phosphate compound, तो ग्लाइकोलाइसिस का जो प्रोसेस है आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है। तो उसके अंदर जो, अ, glucose, glucose to glucose one six phosphate है ना, इन सब में क्या होता है, एटीपी का ब्रेकडाउन होता है। बट यहाँ पे जो one three bis phosphate, bis phosphoglycerate convert होता है थ्री फॉस्फोग्लिसरेट में। इस कंडीशन में क्या होता है कि यहाँ पे एटीपी का फॉर्मेशन होता है। कैसे? टू एडीपी कन्वर्ट होती है टू एटीपी में, है ना। यहाँ पे टू मॉलिक्यूल्स है, टू मॉलिक्यूल्स है, इसकी वजह से यहाँ पे भी टू मॉलिक्यूल्स का एटीपी का फॉर्मेशन होगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, टू एटीपी का फॉर्मेशन हो रहा है, high energy phosphate compound forming glycolysis. So that is the option number second. Okay, ये जो क्वेश्चन है आपको ग्लाइकोलाइसिस वाला मैंने आपको पहले ही मैंने Syllabus वाली वीडियो के अंदर मेंशन कर रखा है। मैंने जो Syllabus की वीडियो बनाई है आपके लिए, है ना, उसके अंदर दे रखा है कि जो ग्लाइसिन वाला ग्लाइकोलाइसिस वाला प्रोसेस, जितनी भी साइकिल्स होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि इसके रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। और जो ग्लाइकोलाइसिस है, ग्लाइकोलाइसिस, ग्लूकोनियोजेनेसिस, है ना, तो ये जो साइकिल्स है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Now in animals, plant and many microbial cells, two acetylcholines is convert into four, four C O two plus two S two by which following. तो यहाँ पे जो सिट्रिक एसिड साइकिल होता है उसके अंदर ये कन्वर्जन होता है। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा that is the option number second.
अगेन यहाँ पे क्वेश्चन किससे आ गया? सिट्रिक एसिड साइकिल, साइकिल से रिलेटेड आ गया। Now glycogens phosphorylase enzyme attack which of the following site of, uh, glycogens to release glucose phos, phos, uh, one phosphate. तो आपको पता है कि जो ग्लाइकोजन है, है ना, ग्लाइकोजन कन्वर्ट होता है आपका again glycogen means N minus one और प्लस, अ, ग्लूकोज फर्स्ट फॉस्फेट, है ना। तो जैसे जैसे ये जो ग्लाइकोजन्स फॉस्फोराइलेज एंजाइम एक्ट करता जाएगा, है ना, ये रहा ग्लाइको, ग्लाइकोजन्स फॉस्फोराइलेज एक्ट करता जाएगा और एक ग्लाइकोजन्स का मॉलिक्यूल्स यहाँ पे रिलीज करता जाएगा। ओके, तो यहाँ पे जो मॉलिक्यूल्स मीन्स ये जो ग्लाइकोजन, ग्लाइकन है वो ग्लूकोज वन फॉस्फेट मीन्स यहाँ पे ग्लूकोज और ग्लूकोज ऐड होगा, तभी तो यहाँ पे ये बॉन्ड को ब्रेक कर रहा है। तो ये ग्लूकोज और ग्लूकोज का जो बॉन्ड होता है वो जनरली होता है अल्फा वन फोर ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। ये जो बॉन्ड आपने देखा होगा जब माल्टोज के बारे में पढ़ते हैं, माल्टोज ग्लूकोज और ग्लूकोज का बना होता है तो वहाँ पे बॉन्ड ब्रेक होता है, है ना। तो यहाँ पे जो आपका आंसर है that is the option number first. Okay, now catalysis by enzyme affect. तो एंजाइम्स की जो कैटालाइज है तो वो रेट ऑफ रिएक्शंस को अफेक्ट करती है, है ना। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो गया? Option number second. Hexokinase, wait, hexokinase from the brain has K M zero point four zero point एक सेकेंड लिख लेते हैं वैल्यू, है ना। ए की क्या है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर, ए की वैल्यू क्या है zero point zero five and A की क्या है zero point five N M. Okay, four A T P, A T P की वैल्यू है D glucose, okay, and D fructose. Okay, तो यहाँ पे क्या है, ये के एम वैल्यू दे रखी है तीनों की। The enzyme is presented with zero point one to zero point zero four N M. तो यहाँ पे zero point one to zero point four N, N M तक रिप्रेजेंट कर रखा। All three substance are step by step, which of the following bind the enzyme first. तो इन तीनों में से सबसे पहले एंजाइम के साथ बाइंड कौन करेगा? तो एक जो के एम वैल्यू होती है, ये भी मैंने आपको बताया कि जो एंजाइम वाला पोर्शन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना, मेरे Syllabus वाली वीडियो के अंदर मेंशन कर रखा है। तो जो के एम वैल्यू है, के एम की जो वैल्यू होती है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है affinity of an enzyme, affinity of enzyme of substance, substrate की एफिनिटी से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी। मीन्स जिसकी ज़्यादा ये वैल्यू होगी, अगर इसकी वैल्यू ज़्यादा है, जो सबसे पहले एंजाइम से बाइंड होगा उसकी के एम की वैल्यू सबसे कम होगी, यही पूछा गया है।
bind first. तो सबसे पहले कौन होगा जिसकी के एम की वैल्यू सबसे कम होगी। अब के एम की वैल्यू देखो किसके अंदर कम है, 0.4, 1.5 एंड 0.05। 0.05 कितनी कम है ना, इसलिए यहाँ पे सबसे पहले जो मॉलिक्यूल्स है bind with the enzyme that is the D glucose. Okay, तो यहाँ पे आपका आंसर आएगा option number second. Now steroid hormones are derived from which of the following lipid. तो ये अगेन क्वेश्चंस रिपीटेड है, है ना। जो पहले क्वेश्चन था उसके अंदर क्या पूछा गया था कि कोलेस्ट्रॉल्स कैसा हार्मोन्स है, मीन कोलेस्ट्रॉल्स मीन्स किसका प्रिकर्सर है, तो यहाँ पे स्टेरॉइड हार्मोन्स का है। तो जो स्टेरॉइड हार्मोन्स है वो derive from the cholesterols. Okay, तो यहाँ पे आपका आंसर हुआ that is the option number fourth. In the genetic code which of the following consider to be wobble base. Okay, तो वॉबल बेस आपको पता है कि यहाँ पे आपको होता है एंटीकोडन्स और यहाँ पे होता है आपका कोडन्स। यहाँ से स्टार्ट होती है वॉबल। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, देखो एंटीकोडन्स फर्स्ट तो दे नहीं रखा है, एंटीकोडन थर्ड दे रखा है, और यहाँ पे कोडन थर्ड, तो कोडन थर्ड ये रहा आंसर। तो यहाँ पे आपका क्या होगा correct answer, that is the option number third, third base of codon. Okay, तो ये अगेन आपका ट्रांस जो ट्रांसलेशन प्रोसेस होती है उसके अंदर वॉबल बेस का दे रखा है, है ना, कि आ, कि ट्रांसलेशन में जो टी आर एन ए बाइंड होता है एम आर एन ए के ऊपर, तो कौन से बेस पे पहले होता है वो वगैरह, तो वो सारे टॉपिक्स आप एक बार देख लेना। तो यहाँ पे हमने कुछ टेन क्वेश्चंस को सॉल्व किए। मेरी जो लास्ट वीडियो थी वन टू सेवन, उसके अंदर भी मैंने सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कराया। तो जो मेरी नेक्स्ट वीडियो होगी उसके अंदर भी इसी BHU के पेपर को मैं सॉल्व कराऊंगी। ओके, तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, because इसके बहुत सारे पार्ट हैं। तो अगर मैं जब भी कोई पार्ट डालूंगी तो आपको फर्दर नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। एंड रही बात बुक्स की, तो मैंने आपको बता दिया है कि जितनी हो सके अभी एग्ज़ाम्स अगर पास में इस वजह से अब बुक तो आप पढ़ नहीं पाओगे, तो आपने जो बीएससी में जो बुक्स यूज़ किए उसी उसी से ही रिवाइज़ करो। Syllabus की वीडियो मैंने दे रखी है, उस Syllabus को लेके आप वो सारे टॉपिक्स जहाँ से आपको अच्छा लगता है बुक से पढ़ना, उस बुक से आप पढ़ सकते हो। फिर आपको क्या करना है, जितना हो सके एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करो। एमसीक्यू की प्रैक्टिस करने के लिए आपके पास पाथ फाइंडर बुक्स है, पीवाईक्यूज़ है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, वो भी मैंने Syllabus वाली वीडियोस के अंदर आपको दे रखा है, है ना। और आपकी जो जोलॉजी की जो बुक होती है उसके अंदर भी पीवाई क्वेश्चंस होते हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस होते हैं, मीन्स जो चैप्टर एंड होते हैं उसके पीछे कुछ क्वेश्चंस होते हैं, तो वो भी आप देख लेना। ओके, एंड आप मुझे टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन कर सकते हो, तो वहाँ पे भी मेरे टेलीग्राम में जो ग्रुप है at the rate kavish academy, तो उस ग्रुप के अंदर कुछ फाइल दे रखी है जोलॉजी, वहाँ पे भी, अ, कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन है तो वो भी आप सॉल्व कर सकते हो। ओके, सो अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Okay, so thank you so much for watching my video. Bye bye.